Hello everyone, कैसे हैं आप सब, I hope कि आप सब बढ़िया होंगे, आज हम बनाने वाले हैं Orange Berries का मोहितो, मोहितो बनाने के लिए सबसे पहले मैं यहां पर ले रही हूँ, एक Orange, उसे अच्छी तरह से Peel Off कर लेंगे, मिलकुल इसी तरह से, Orange को Peel Off करने के बाद, मैं यहां पर एक Glass के अंदर तीन से चार Orange की पीसिस दाल रही हूँ, इसके साथ दालूंगे कुछ blueberries, देख सकते हूँ, बस इतने काफी होंगे, और इसके साथ हम दालेंगे, दो से तीन Mint Leaves, याने पुदीना, अब हम Mix करेंगे, थोड़े से काला नमक के साथ, अब इसे मैं थोड़ा सा मैश कर ले रहे हूँ, आपको इसी तरह से इसे कूट लेना है, देख सकते हो, इसके औरेंज के फ्रेश जूस, ब्लूबेरीज और मिंट का एक अच्छा फ्लेवर आ जाएगा, इस तरह से मैश करने पर, अब इसके अंदर हम दालेंगे थोड़ा सा चाट मसाला, मैं याप पर शान का चाट मसाला ले रही हूँ, आप कोई भी ब्रैंड का ले सकते हो, चाट मसाला हम दालेंगे, एक से दो पिंच, इसके साथ मैं दाल रही हूँ, थोड़ा सा ओरेंज जूस, करीब दो से तीन छोटे चमच, और मैं यहाँ पर ले रही हूँ, थोड़ा सा हनी, आप हनी अगर आपके पास हो, तो आप हनी दाल लिए, वरना आप शुगर से रब दाल सकते हो, या फिर आप शुगर भी दाल सकते हो, यानि शकर, इन सभी को अच्छी तरा से एक मिक्स देंगे, ताकि सभी एक दूसरे के साथ अच्छी तरा से मिक्स हो जाए, अब इसमें मैं ले रही हूँ, स्प्राइट सोड़ा, आप प्लेइन सोड़ा भी ले सकते हो, सिजलिंग वॉटर जो होता है स्पार्कलिंग वॉटर वो भी ले सकते हो आपकी छोई से और बस उसे इसके साथ मिक्स करिए अब एक से दो औरेंज इसको ऐसे छोटे चोटे पीसिस में हम कट करके इसके उपर डाल देंगे यह एक क्रंच देगा जब आप सोडा पीओगे मुही तो पीओगे उसके साथ में यह थोड़े औरेंज इस आपको अच्छे लगेंगे थोड़े से ब्लूबेरिस को भी कट करके डाल देंगे मैं यहां पर तीन से चार ब्लूबेरिस को कट करके डाल रहे हूँ इसके साथ एक से दो मिंट लीव्ज लेंगे यानि पुदीना के पत्ती को इस तरह से थोड़ा सा क्रश करेंगे हाथों से और इसे भी डाल देंगे अब लास्ट टेप है मैं यहां पर लिंगी एक आइस क्यूब और इसे दाल दे रहे हूँ अगर आप थंडा जादा पीते हो तो आप आइस क्यूब्स की क्वांटिटी बढ़ा सकते हो या अवाइड भी कर सकते हो इन सबी को अची तरह से मिक्स करिए और दाट सिट हमारा म watching, take care, bye!